दोस्तों यूपी पुलिस कॉंस्टेबल भरती 2023 को लेकर एक बड़ी अपडेट आ रही है जैसा कि आप सभी को पता है यूपी पुलिस कॉंस्टेबल का जो फुल नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया है तेकि आपके बीच में टोटल पद यानि कहा जाए 60,224 पदों का जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया है अगर देखा जाए जब से नोटिफिकेशन जारी हुआ है आप सभी के कुछ कॉमेंट आ रहे हैं कि बया EWS हमारा कपका होना चाहिए जाती प्रमारपत्र हमारा कपका होना चाहिए कट आफ कितनी रहेगी अगर दे अलकि अभी इस कट आफ यानि 2023 जो आपकी भड़ती आई हुई है 60,224 पदों के लिए इसकी कट आफ कोई बता नहीं सकता जब तक आवेदन नहीं होंगे आवेदन के बाद फाइनली जब तक एक्जाम नहीं होगा तब तक आपकी कट आफ नहीं बताई जा सकते भले ही लो 27 दिसंबर से आपकी आवेदन प्रक्रिया इस्टार्ट हो रही है तो फाइनली हम इन सभी मुद्धों पर चर्चा करेंगे दोस्तों मैं हूँ संजय आप सभी का स्वागत करता हूँ और विननन करता हूँ आज के इस वीडियो पर मैं निवेदन करूंगा कि चैनल पर पहल आवेदन सुल्क रखा गया है और यहां अरिसूचना जारी 23-22-23-27-22-23 से आवेदन प्रक्रिया सुरू होगी और आपकी जो आवेदन है वो 16-1-2023 तक चलेगी और 16 तारिक तक ही आप परिक्षा का सुल्क का भुक्तान कर पाएंगे और सुधार यानि आवेदन में सुध लिजिएगा देखिए कहा जा रहा है आपके बीश में जो है एज को देख लिजिएगा यूपी पुलिस कॉंस्टेबल अजिसूचना 2023 आयू सीमा एक साथ 2023 से ये काउंट होगा यहां देख लिजिए देखिए यहां नियुनतम आयू जो है वो 18 वर्स होनी चाहिए अधिक को आप देख लिजिए क्वालिफिकेशन टेलपेश्टो इंटरमेडियर परिक्षा उतीर्ड यहां कैटेगरी वाइस आ जो है दिया जा रहा है किस रेडिक है कितने पद हैं सामाने के 24,102 आने पिशड़ा वरे के 16,264 EWS के 6,224 और अनसूचित जात के 12,650 और अनसूचि 1224 यहां आपने देख लिया आगे यहां देखिए उचाई आपकी कितनी होनी चाहिए जनरल OBCC के लिए 168 cm और पूरूस HD के लिए 160 cm महिला जनरल OBCC के लिए 152 और महिला HD के लिए 147 cm और यहां जो चेस्ट होना चाहिए चेस्ट देख पा रहे हैं 89 से 84 cm और यहां 72 से 87 से 82 और यहां महिला के लिए कोई नहीं कुछ नहीं ठेक है आगे यहां देखिए दोड़ना जो आपको है वो 25 मिनट में 4800 मीटर आपके रेस होनी चाहिए यह पूरूस के लिए है और यहां महिलाओं के लिए 14 मिनट में आपको 2400 मीटर के रेस लगानी है ठेक है और भ ये वर्स 2023 का होना चाहिए, ये तो क्लियर है, लेकिन आवेदन की अंतिम तिथी के पहले का होना चाहिए, ठीके आप इस चीश को पढ़ लिजीगा, इसे पढ़ने में हम ज़्यादा समय नहीं लगाएंगे, लेकिन द्यान दिजीगा, आवेदन की अंतिम तिथी के पहले का ह होना चाहिए अब यह कट ओफ आप देख लिजिए यह जो 2018 में भड़ती आपकी हुई थी उसका कट ओफ है अनारक्षित वर्ग का इन चीजों को आप देख लिजेगा ठेक है अलाकि एक देखा जाए और भी डाउट्स आपके उड़ते हैं आपको पता है देड़ सो नंबर के आपके परिक्षाएं होंगे ठेक है और यहां जो है देड़ सो नंबर की परिक्षाओं में आपके नेगेटिव मार्किंग का भी प्रावधान रखा जाता है प्रतीक प्रश्ण आपके दो नंबर के होंगे ठेक है और यहां देसमलों पांच जीरो आपके जो है एक प्रश्ण पर नेगेटिव मार्किंग होगे हलाकि इसका फुल विश्लेस्टन हम अगले वीडियो में और भी अच्छी तरह से करके बता होना चाहिए ठेक है यानि एक अपरेल 2023 या भड़ती के निर्धारित आवेदन करने की अंतिमतिती तक निर्गत होना चाहिए अगर उसके बाद का आपका होता है तो काश्ट सर्टिफिकेट काम नहीं करेगा AWS भी काम नहीं करेगा इसलिए इन दोनों के लाव को अगर लेन और चैनल पर पहली बार विजिट किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब रूट कीजिए का वड़ी जमाब करते थैंक्स धन्यवाद